<clears throat> देखिए टॉपिक है Domain & Range. इसको बताने के पहले कुछ बातें हम आपसे पहले बात करेंगे, जरा समझिएगा। अगर मैं कहूं x is equal to one, <clears throat> ये कितने डिग्री का इक्वेशन है? लीनियर है ना, तो x की वैल्यू कितनी निकलेंगी? कितनी वैल्यू निकलेगी वो क्या होगी? वन होगी ना, सही कह रहा हूं। अगर आप स्क्वायरिंग बोथ द साइड कर दें तो कोई दिक्कत है? और अगर स्क्वायरिंग बोथ द साइड कर दें तो ये क्या बन जाएगा? एक फैक्टर हो जाएगा x plus one into x minus one. X की वैल्यू क्या निकलेगी? वन। और दोनों बातें क्या सेम है? नहीं। आप जबरदस्ती स्क्वायर काहे कर दियो भाई? आपसे कहा जाएगा स्क्वायर क्यों कर दिया आपने? यानी अगर लीनियर एक्सप्रेशन है तो वैल्यू कितनी निकलेंगी? आप उसका स्क्वायर नहीं कर सकते, ठीक है। अब हम क्यूबिंग कर देंगे तब तो तीन वैल्यू निकलेंगी, वन निकले। आपने क्यूब रूट ऑफ यूनिटी पढ़ा है ना, तो यानी कि आप इसको स्क्वायर नहीं कर सकते ना। यानी x अगर डिग्री का सेम है, वन है, तो वैल्यू कितनी निकलेंगी? समझ में आ गई बात? अच्छा, मैं अगर कहूँ x बराबर अंडर रूट फिफ्टी रूट सिक्सटीन कितने डिग्री का है? <clears throat> वन डिग्री का ही है ना, तो वैल्यू कितनी निकलेगी? याद रखिएगा इसकी वैल्यू केवल आएगी x is equal to four, एक ही वैल्यू इसके निकलेगी। समझ में आई बात नहीं आई? अगर पहले से कोई एक्सप्रेशन क्वाड्रेटिक है, x square is equal to sixteen है, तब तो x की वैल्यू प्लस माइनस फोर होगी, लेकिन अगर केवल x बराबर रूट सिक्सटीन है, ये लीनियर एक्सप्रेशन कहलाता है, इसकी वैल्यू <clears throat> केवल फोर निकलेगी। जैसे आपसे कहा जाए भैया रूट सिक्सटीन की वैल्यू बताओ, तो इसको किसके इक्वल मानेंगे? तो एक्चुअली इसकी वैल्यू क्या आएगी? फोर ही आएगी इसकी वैल्यू। ये अलजेब्रा की एक कंडीशन है, समझ में बात? इस कंडीशन को मन में रखिएगा। अब मैं क्वेश्चन पे आता हूँ। यानी अगर कोई फंक्शन पहले से क्वाड्रेटिक है, क्वाड्रेटिक फंक्शन है, तब तो उसकी दो वैल्यू निकलेंगी। अगर वो लीनियर फंक्शन है तो उसकी वैल्यू एक ही निकलेगी, दो नहीं निकलेगी। समझ में आई बात? अब जरा समझिएगा, अब हम इस कंसेप्ट को यूज करके क्वेश्चन आगे बढ़ रहे हैं। अब हम बात करेंगे डोमेन की और बात करेंगे रेंज की। <clears throat> देखिए ध्यान से, अगर y is the function of x हो, फंक्शन ऑफ x हो, फंक्शन के लिए पहली कंडीशन x की दो वैल्यू पर एक y की सेम वैल्यू ना मिले, x की दो वैल्यू पर y की सेम वैल्यू ना मिले। अगर आपको पैराबोला याद हो इलेवेंथ क्लास का, y square is equal to x, x की दो वैल्यू, हाँ x की एक वैल्यू पर y की दो वैल्यू मिले, यही तो मैं बोल रहा था, उल्टा बोल रहा था, हैं, उल्टा बोला, अभी सीधा हो गया।
<clears throat> X की एक वैल्यू पर, एक x की एक वैल्यू पर y की दो वैल्यू ना मिले, यही तो बोला था हमने। तो अगर ऐसा है तो वो Function नहीं होगा। तो जैसे हम आपसे कहें y square is equal to x, y is the function of x लिखा हुआ है, ये पैराबोला है ना, <clears throat> ये पैराबोला ऐसे बनेगा ना, तो x की हर एक वैल्यू पर y same है कि अलग अलग है? अलग अलग है ना, तो ये Function है। लेकिन अगर ये Function अगर ऐसे होता तो ये Function नहीं होता, क्योंकि एक x की एक वैल्यू पर y की वैल्यू दो मिल जाती, तो ये Function नहीं होगा। ठीक है, अब खैर उससे हमको मतलब नहीं है, हम Domain की बात करने जा रहे हैं। तो Domain में क्या कहा गया <clears throat> कि अगर y is the function of x हो तो आप जानते हैं ये, ये x होता है और जो इसकी वैल्यू मिलती है वो आपकी y मिलती है, है ना। तो x के जो जितने एलिमेंट होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? Domain. और y की पूरी वैल्यू तो होती है कोडोमेन, लेकिन y की वो वैल्यू जो x की इमेज हो उसको क्या कहेंगे? रेंज। तो हम बात रेंज की करेंगे और Function और Domain की करेंगे। तो पहले बात Domain की कर लेते हैं, दोनों एक साथ बातें करेंगे। अगर Domain की डेफिनेशन आप लिखेंगे तो आप लिखेंगे if y is the function of x then those values of x for which y is defined. मतलब x की ऐसी वैल्यू जिससे आपकी y की वैल्यू निकल आए, डिफाइंड निकले, रियल निकले। क्योंकि आप जब Function की बात करेंगे तो आपके यहाँ रियल वैल्यूड Function की बात हो रही है। Real valued function, real valued function का मतलब क्या है कि Domain और रेंज की वैल्यू कैसी है? रियल नंबर है, कॉम्प्लेक्स नंबर या इमेजिनरी नंबर की हम बात नहीं कर रहे हैं। ठीक है, तो देखो ध्यान से, x की वो वैल्यू जिसमें y defined हो, मतलब x की कोई ऐसी वैल्यू मत रख देना कि वैल्यू रूट के अंदर निगेटिव आ जाए, तो अगर रूट के अंदर निगेटिव वैल्यू आई तो y imaginary हो जाएगा। X की कोई ऐसी वैल्यू मत रख देना कि डिनोमिनेटर में जीरो आ जाए, यानी ये क्या बन जाए? इन्फिनिटी बन जाए। ठीक है, तो x की वो वैल्यू जिसके लिए y defined हो उसके, उसे क्या कहेंगे? Domain. अगर Domain की डेफिनेशन लिख, लिखना चाहें तो लिखिएगा Domain की डेफिनेशन। <clears throat> Domain की डेफिनेशन दोनों की एक साथ लिखवाएंगे। If y is the function of x, if y is the function of x, then <coughs> those values of x, those values of x या those real values of x, those real values of x for which y is defined, for which y is defined <clears throat> called functions, called domain of the function, called domain of the function, Domain of the function. और इसी में पैराग्राफ चेंज करके लिखिए, and those values of y, those values of y bracket में दो इमेज ऑफ एक्स। Y कौन सी, पूरा कोडोमेन नहीं है, वो एलिमेंट जो डोमेन के एलिमेंट के इमेज है, image of x for which x is defined, for which x is defined is called range, is called range. ये तो सस्ती सी डेफिनेशन है, ठीक है। अब आपको कुछ क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, कुछ आपके कुछ एक अलग से क्वेश्चन नोट किए थे। एक मैं एग्जांपल लेता हूं, जैसे क्या गंदी राइटिंग है, क्या बताएं साला, सोच रहे हैं गर्मियों में, अब गर्मी तो खत्म हो गई, अब क्या गर्मियों में। हमने कहा y is the function of x और इसकी वैल्यू दी है under root x minus one, और हमने कहा डोमेन निकालो इसका और रेंज निकालो इसका। हमने कहा x की वो वैल्यू जिसके लिए y रियल मिल जाए, x की वो वैल्यू जिसके लिए y रियल मिले या, या डिफाइंड मिले, और डिफाइंड नहीं होगा दो कंडीशन में, अगर x की वैल्यू रखने से रूट में निगेटिव आ जाए तो वो इमेजिनरी, और अगर x की वैल्यू रखने से वन अपान जीरो आ जाए तो इमेजिनरी। तो वन अपान जीरो तो यहाँ कुछ है नहीं, ठीक है। मैं डोमेन की बात करता हूँ, पहले मैं निकालने जा रहा हूँ क्या, डोमेन की बात करता हूँ। देखो ध्यान से, <clears throat> यानी कि x की वैल्यू की रूट के अंदर क्या होना चाहिए, greater or equal to zero, zero हो सकता है ना। तो डोमेन के लिए क्या होना चाहिए, x minus one should be greater or equal to zero, क्योंकि डिनोमिनेटर तो है नहीं, अपान में जीरो का लफड़ा तो खत्म। ये चीज निगेटिव नहीं होनी चाहिए, यानी यहां से क्या प्रूफ हो गया, x is greater or equal to one, यानी आपका डोमेन क्या होगा, वन या वन से बड़ा कोई भी रियल नंबर, ठीक है। तो आप इसको अगर लिखना चाहते हैं तो कैसे लिखेंगे, one comma infinity, close interval, यहां से ओपन इंटरवल, ये domain of F D F लिखते हैं। समझ में आ गई बात? तो डोमेन निकालना समझ में आ गया, ठीक है। एक्स की वो वैल्यू जिसके लिए वाई डिफाइंड हो, ठीक है। अब जरा उल्टी बात करते हैं, क्योंकि इन भाई साहब की ये इमेज है, हैं, और इनके पास देखेंगे कि ये इनकी वो वैल्यू जिसके लिए आपको ये प्री इमेज मिल रही है, ठीक है। इसके दो तरीके हैं। सबसे पहले तो y कितने डिग्री का है, वन डिग्री का, तो वैल्यू y की कितनी निकलेगी, तो पहली कंडीशन तो y हमेशा पॉजिटिव होगा, प्लस लगा, इसके पहले निगेटिव लगा नहीं, तो y हमेशा पॉजिटिव होगा। तो फर्स्ट कंडीशन आपको देखने से निकल रहा है कि y is greater or equal to zero. पहली तो ये कंडीशन आ गई कि y जो भी होगा वो ग्रेटर आर इक्वल टू होगा, ठीक। अब जरा y के पास हम चल रहे हैं, मतलब निगेटिव वैल्यू y की नहीं होगी, क्योंकि y कितने डिग्री का है, एक डिग्री का है, और वो वैल्यू बाहर कौन सा साइन लगा है, प्लस, बाहर नहीं माइनस लगा हुआ है, इसलिए हम उसका वो प्लस माइनस वाला रूल नहीं लगाएंगे, एक ही वैल्यू लिखेंगे, पॉजिटिव होगी, ठीक। अब मैं y के पास जा रहा हूं और y को देखूंगा कि किन किन की इमेज ये है, तो आपको y की वैल्यू अभी x के टर्म में है, अब x की वैल्यू y के टर्म में निकालेंगे, तो y बराबर क्या होगा, under root x minus one, तो y square is equal to x minus one, तो x की वैल्यू क्या होगी, y स्क्वायर प्लस वन। यहां से हम देखें y की वो वैल्यू सर्च करो जो कि आपको, आपको x की रियल वैल्यू दे। आप y को कुछ भी रख दो तो फॉर ऑल y की वैल्यू क्या निकलेगी, ऑल रियल वैल्यूज नहीं निकलेगी, ऑल रियल वैल्यूज। पहले आप क्या कर रहे हैं कि y greater or equal to zero होना चाहिए, और यहाँ all the real values, all the real values मतलब माइनस इन्फिनिटी से लेकर के इन्फिनिटी के बीच कुछ भी हो सकती है। अब इन दोनों कंडीशंस को फॉलो कराइए, कौन सी वैल्यू आप लेंगे, जीरो से लेकर के इन्फिनिटी तक। तो रेंज ऑफ एफ क्या निकलेगी, जीरो से लेकर के इन्फिनिटी तक। ये क्लोज इंटरवल, ये ओपन। समझ में आई बात नहीं आई, ठीक है। अब आप कहेंगे ये तो ठीक है, यही होना चाहिए, लेकिन आपकी कंडीशन बता रही है कि y पॉजिटिव होगा, तो निगेटिव वैल्यू तो हम वहां लेंगे नहीं, इसलिए हम पॉजिटिव ले रहे हैं। ये तो दिख रहा है रियल वैल्यू, लेकिन आपको ये भी देखना पड़ेगा ना कि जिसकी ये इमेज है उसका प्री इमेज क्या बता रहा है। उसका प्री इमेज कह रहा है कि हमारी इमेज पॉजिटिव होगी, केवल y पॉजिटिव होना चाहिए, ठीक। तो ये आपका डोमेन और रेंज निकालने का एक क्वेश्चन। ये एग्जाम्पल है x minus two upon three minus x, यानी y is the function of x है। ये क्या है, y is the function of x है। पहले हम डोमेन की बात करते हैं। डोमेन क्या कहता है <clears throat> कि x की वो वैल्यू जिसके लिए y डिफाइंड हो, <clears throat> मतलब x की वैल्यू जो y रियल वैल्यू दे। देखो ध्यान से, आप यहाँ x को कुछ भी रख सकते हैं क्योंकि रूट तो है नहीं, तो रूट नहीं है तो निगेटिव रूट के अंदर आने का लफड़ा तो खत्म। अब एक लफड़ा है कि डिनोमिनेटर में जो है वो जीरो ना आ जाए। जीरो कब आएगा, यानी आप कहेंगे कि all the real values but कौन सी वैल्यू नहीं होगी यहां पर, थ्री नहीं होगी, क्योंकि यहां पर x माइ जो थ्री माइनस एक्स है ना वो should not be equal to zero, x should not be equal to three, कुछ भी हो क्यों थ्री ना हो, बस काम खत्म। निकल आया डोमेन। चेक करने का तरीका समझ में आया ना, ठीक है। अब यहाँ कुछ रूट वाला लफड़ा था नहीं कि पॉजिटिव निगेटिव कुछ भी हो। अब आपको रेंज निकालनी है, मतलब डोमेन ऑफ एफ ऐसे डी एफ लिखा जाता है, all the real values but not three, ठीक। अब मैं रेंज की बात करता हूँ।
रेंज में हमको जाना पड़ेगा y के पास, y की वो वैल्यू जो इधर के डोमेन के इमेज है, y की वो वैल्यू, वो, वो वैल्यू जो इसके इमेज है, तो किसके पास जाना पड़ेगा, y के पास जाना पड़ेगा ना, बोलना पड़ेगा आप किसके इमेज हो भाई, जैसे हमने इसके पहले वाले टॉपिक में प्रूफ किया था, ठीक। तो y की x की वैल्यू y के टर्म में लिखनी पड़ेगी ना पहले तो। तो यहाँ से y is equal to क्या है, x minus two upon three minus x. अभी चूंकि आप किधर बैठे हैं, डोमेन की तरफ बैठे हैं, इसलिए y की वैल्यू x के टर्म में आप लिख रहे हैं, y की रिश्तेदारी x के साथ लिख रहे हैं। अभी आप x की रिश्तेदारी y के साथ लिखेंगे तो x की वैल्यू y के टर्म में लिखेंगे। तो यहां से x का मान निकालो, क्रॉस मल्टीप्लाई क्या होगा, three y minus x y is equal to x minus two. Value किसकी निकालनी है आपको, x की। तो three y plus two is equal to x, ये आएगा y प्लस वन, क्यों, तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, three y plus two upon y plus one. जरा ध्यान समझिएगा, हमें डोमेन निक-, रेंज निकालने का तरीका क्या होता है, y की वो वैल्यू जिसके लिए x रियल मिले, तो y कुछ भी रख दो, रूट तो है नहीं, तो रियल के लिए रूट के अंदर निगेटिव होगा, ये लफड़ा तो है नहीं। एक लफड़ा है कि अगर डिनोमिनेटर जीरो हो जाएगा तो गड़बड़ हो जाएगा, तो डिनोमिनेटर की वैल्यू जीरो कौन कर रहा है, माइनस वन, ए वाई की वैल्यू माइनस वन रखने से होगा ना। तो आप जब Range of function निकालेंगे तो आप कहेंगे हर रियल नंबर होगा लेकिन माइनस वन नहीं होगा। समझ में आई बात, नहीं आई? तो ये आपकी रेंज निकालने का तरीका है, नोट करिए। देखिए पहली बात तो ये लिखा ही माइनस वन है, अगर इसको देखा जाए लिखा क्या है, ये, ये माइनस वन लिखा हुआ है ना, लेकिन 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 पहले इसको देखते हैं। आप x को कुछ भी रख दीजिए लेकिन फोर नहीं रख सकते, आप x की वैल्यू कुछ भी रख दीजिए लेकिन फोर x की वैल्यू आप नहीं रख सकते। तो जब हम बात डोमेन की करेंगे तो आप कहेंगे भैया देखो x की वैल्यू हर रियल नंबर रखेंगे लेकिन फोर यहां पर नहीं रखेंगे, क्योंकि अपान जीरो छोड़ो, ये तो जीरो अपान जीरो आ जाएगा, इनडिटर्मिनेट फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। और जब बात रेंज की करेंगे तो रेंज तो अपने आप क्या आएगी, केवल माइनस वन, क्योंकि हर एलिमेंट किसके साथ जा रहा है, माइनस वन के साथ जा रहा है, तो केवल माइनस वन आ जाएगी वैल्यू, वहां तो है ही नहीं कुछ वैल्यू, डायरेक्ट माइनस वन है, तो ये रेंज निकल आई। नहीं आप ये बता दीजिए कि x माइनस फोर जीरो नहीं होना चाहिए, यानी x, ये देखा हमने कहा, हमने देखा था डिनोमिनेटर, वो तो न्यूमरेटर अब उसी के साथ लपेटे में आ गया, ठीक है। देखा हमने डिनोमिनेटर के नीचे जीरो नहीं होना चाहिए, ऊपर तो जीरो हो सकता है, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन हुआ। देखिए ये f x is equal to x square minus nine upon x minus three, तो आपको साफ साफ दिख रहा है, मैं जब डोमेन की बात करूंगा तो आप x की वैल्यू सर्च करेंगे कि x की ऐसी वैल्यू जो y की रियल वैल्यू दे, तो रूट तो है नहीं यहां पर, तो वो तो लफड़ा खत्म हो गया। अब बचा आपका डिनोमिनेटर, यहां पर x माइनस थ्री जीरो नहीं होना चाहिए, यानी x की वैल्यू क्या नहीं होनी चाहिए, थ्री नहीं होनी चाहिए। तो डोमेन ऑफ f क्या होना चाहिए, all the real number but not three. तो ये तो डोमेन निकल आया, थ्री नहीं होना चाहिए। जरा समझने की कोशिश करो, एक्चुअली में मैं रेंज की बात कर रहा हूं, रेंज थोड़ा सा लफड़े वाली है। देखिए एक्चुअली में y बराबर ये x square minus nine upon x minus three को x प्लस थ्री ले सकते हैं। तो इस x प्लस थ्री और इसमें क्या अंतर है, दोनों सेम है? दोनों सेम नहीं है। बोले हैं? <laughs> तो पहली बार सुना, अभी तो सेम लग रहा है। दोनों अलग अलग चीजें, ये अलग चीज है, ये अलग चीज है। क्या अलग है?
सर ये थ्री के लिए नहीं डिफाइंड है तो थ्री के लिए
जब हम ग्राफ खींचेंगे ना, यहां पर जब ग्राफ खींचेंगे, इसका ग्राफ खींचेंगे तो ये ग्राफ होगा, लेकिन जब x को थ्री रखोगे ना तो यहां पर y नहीं मिलेगा, ये आपका यहां ब्रेक हो जाएगा, यानी ये कंटिन्यूअस नहीं होगा, वो कंटिन्यूटी ब्रेक हो जाएगी। उस जगह पर फंक्शन y नहीं देगा, नहीं इसके आगे फिर देना शुरू कर देगा, लेकिन उस जगह कर्व क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा। इसलिए इसमें इसमें ये अंतर है। लिखा वही चीज है, मैथमेटिक्स के हिसाब से तो सेम लिखा हुआ है, ठीक है। अच्छा, मैथमेटिक्स के हिसाब से ये भी लिखा है x बराबर रूट फोर इसकी वैल्यू प्लस माइनस टू होनी चाहिए, लेकिन मैथमेटिक्स कहती है नहीं भैया, अजीब आदमी हो, बोले कितने डिग्री का है, बोले स्क्वायरिंग बोलते काहे के स्क्वायरिंग किए दे रहे हो, मतलब लीनियर स्क्वायरिंग कर दो, क्यूबिंग ना कर दो अपने मन से, पावर डूइंग पावर फोर, ये नहीं चलेगा। तो वैसे यहाँ पर भी थोड़ा समझ लीजिएगा। अब मैं रेंज की बात करता हूँ, रेंज ऑफ एफ, जरा समझने की करी वैल्यू करिए। आपको y की वो वैल्यू निकालनी है, सुनिए ध्यान से, जिसके लिए x डिफाइंड हो। देखिए आप x, x रखोगे तो y मिलेगा, भाई y की तरफ जाना है ना आपको, तो x की तरफ से देखो ना, x को रखा हमने वन, y क्या मिला फोर, आओ फोर, तुम इमेज हो, मिल गया फोर। क्या नहीं मिलेगा, x को थ्री नहीं रख सकते यहां पर, तो y क्या नहीं आ सकता, सिक्स नहीं आ सकता। अगर मैं x को थ्री रखता तो y क्या मिलता, सिक्स मिलता ना। तो आप उधर से देखोगे y की तरफ से सब कुछ मिलेगा, लेकिन सिक्स नहीं मिलेगा। तो अगर आपको रेंज कहा जाए तो आप कहेंगे all the real number but not six, six नहीं आ सकता क्योंकि x को थ्री रख नहीं सकते, और x को थ्री रखने से y क्या आ रहा है,
सर वाई तो इनफाइनाइट आ जाएगा।
हैं?
वाई तो इनफाइनाइट आ जाएगा।
क्या मतलब,
इनफाइनाइट वन अपॉन
क्या बता रहे हो? तो थ्री कहाँ रख रहे हैं भैया हम, तो थ्री रखने पर तो गड़बड़, हटा तो दिया सिक्स को। हम यहाँ नहीं रखेंगे, वहां पे रखेंगे, यहाँ पे नहीं रखेंगे, वो वहां पे रखेंगे ना, वो तो ठीक है। नोट करिए इसको। हाँ, ये क्वेश्चन बहुत ही, अ, जिरह का मुद्दा बनता है कि भैया ये चीज और ये चीज में अंतर क्या है, यही अंतर है, वो कंटिन्यूअस वहां पे नहीं है, ठीक है, थोड़ा सा अंतर है बस। अक्सर आपने देखा होगा कि लिमिट कंटिन्यूटी में आपको जब x square minus a square upon x minus a लिख होता है तो आप इसको एक्स प्लस ए लिख देते हैं, लिख तो देते हैं, लेकिन ए पर ये तो डिफाइंड है भाई, अगर ए रखेंगे तो एक्स की वैल्यू क्या, इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, टू ए आ जाएगी, लेकिन ये डिफाइंड नहीं है, तो ये और ये दोनों में ये अंतर होता है, ठीक है। तो फंक्शन है y is the function of x, two x plus one upon two x plus one. तो आपको डोमेन निकालना है। हमने डोमेन के लिए क्या कहा, x की वो वैल्यू जिसके लिए y defined हो, मतलब x की वैल्यू जो y रियल वैल्यू दे, रूट के अंदर निगेटिव ना आए, रूट है ही नहीं, निगेटिव आने का लफड़ा खत्म, ठीक है। इन्फिनिटी ना आए यानी डिनोमिनेटर जीरो ना हो, यानी यहां पर आपको क्या दिख रहा है कि सब कुछ हो लेकिन two x plus one zero ना हो, तो x की वैल्यू क्या नहीं होनी चाहिए, माइनस वन बाई टू नहीं होनी चाहिए। तो Domain of function क्या होगा, हर रियल नंबर हो सकता है लेकिन माइनस वन बाई टू नहीं हो सकता, ठीक है। अब देखिए इसके पहले वाला जो रेंज निकाल रहे थे ना, वो तो सिंपली हमको ऐसे दिख रहा था कि x को हम रखते जा रहे थे वैल्यू y मिलता जा रहा था, x को कुछ भी रखें y मिलता रहेगा, केवल x को क्या नहीं रख सकते थे तो y क्या नहीं आएगा, सिक्स नहीं आएगा। लेकिन यहां पर क्या होगा, x को रखते जाएंगे y क्या नहीं मिलेगा, लफड़ा आएगा ना। तो अब थोड़ा सा यहां पर हम y की तरफ जाएंगे और y से पूछेंगे कि तुम किसकी इमेज हो, तो आपको x की वैल्यू किसके टर्म में दे, देनी पड़ेगी, x की वैल्यू y के टर्म में लिखनी पड़ेगी। तो देखिए y is equal to क्या है आपका, x plus one upon two x plus one. जरा यहां से x का मान निकालो, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, two x y plus y is equal to x plus one. X को इधर ले आओ तो आएगा two x y minus x is equal to one minus y. यहां से x कॉमन ले लो तो ये क्या बचेगा, ये बचेगा two y minus one is equal to one minus y. X का मान क्या आएगा, one minus y upon two y minus one. अब देखो रेंज के लिए क्या बताया गया कि y की वो वैल्यू जिसके लिए x डिफाइंड हो, यानी ये जीरो नहीं होना चाहिए। तो यहां पर कुछ भी हो लेकिन two y minus one zero नहीं होना चाहिए, यानी y की वैल्यू क्या नहीं होनी चाहिए, वन बाई टू नहीं होनी चाहिए। तो रेंज क्या होगी, हर रियल नंबर आएगा लेकिन वन बाई टू नहीं आएगा। समझ में आई बात नहीं आई, नोट करें।
पहले तो डोमेन की बात करते हैं। Y is the function of x given by four plus x upon four minus x. X की वो वैल्यू जिसके लिए y डिफाइंड हो, x क्या नहीं होना चाहिए, यहां पर डिनोमिनेटर जीरो नहीं होना चाहिए। अच्छा रूट है नहीं तो रूट वाले कुछ क्वेश्चन लगा लीजिएगा, रूट है नहीं इसलिए रूट की चेकिंग तो हमको करनी ही नहीं है। तो x क्या नहीं होना चाहिए, x फोर नहीं होना चाहिए। तो डोमेन ऑफ f क्या होगा भैया, बोले all the real number but not four. समझ में आई बात। रेंज की बात कर लेते हैं। देखो रेंज की बात करने में क्या होता है, जैसे इसके पहले वाले क्वेश्चन में वो इजीली हमको x प्लस थ्री एक लीनियर एक्सप्रेशन मिल गया था, हमको दूर से दिख रहा था x रखते y निकल आया। यहाँ पर x रखने से y समझ नहीं आएगा ना क्या निकलेगा। तो हम क्या करते हैं, हम y के पास जाते हैं, तो पहले हमें क्या करना पड़ेगा, x की वैल्यू y के टर्म में लिखनी पड़ेगी। तो क्या आएगा, y is equal to four plus x upon four minus x. Cross multiply करो, क्या आएगा, four y minus x y is equal to four plus x. फिर क्या करेंगे आप, <clears throat> किसकी वैल्यू निकालनी है, x की वैल्यू, x उधर ले जाओ, तो four y minus four is equal to x minus x y. यहाँ से फोर कॉमन, यहाँ y माइनस वन, यहाँ से x common, one minus y, x plus x y, अच्छा प्लस का एक्स वाई होगा, ये प्लस का होगा, अब तो सही है ना। तो एक्स वाजपेयी जी कह रहे हैं बेकार बताए रहो, गलती करे दो, बहुत बड़े अपने आप को तोप समझा था ना, इनका गलती करे दो। अब आपको y की वैल्यू ऐसी रखनी है जो x की रियल वैल्यू दे। रूट का लफड़ा है नहीं, तो रूट तो दिमाग ही नहीं लगाना है। अब बचा यहाँ पर क्या होना चाहिए, यहाँ पर वन प्लस वाई क्या नहीं होना चाहिए, जीरो, यानी y क्या नहीं होना चाहिए, यानी कि रेंज ऑफ f क्या होनी चाहिए, all the real number but not minus one. समझ में बात आई, क्या दिक्कत थी,
बस मुझे आता नहीं था।
हैं हैं आप ही खो गया ना, थैंक यू।